खेल संग्राम में आपका स्वागत है उपनर मैंग अगरवाल भी कुबी प्यादों की गेन पर नत्थु सिंग को गैस दे बैठे इसके बाद दिनेश कार्तिक को 16 के स्कोर पर अमित मिशा ने विकेट कीपर अंकुष के हाठों स्टंप करा इंडिया ब्लू को तीसरा जटका दिया चौते दिन के खेल खतम होने तक इंडिया ब्लू ने तीन विकेट पर 149 रन बनाए रोई शर्बा 22 और रविद जड़े जा टीन रन बना क्रीज पर मौजूद है आखरी दिन का खेल अब से कुछी देर में खेला जाएगा ऐसे में इंडिया ब्लू पहली पारी में एक तरफा बढ़त हासिल करने के साथ जीत की और बढ़ती हुई नजर आ रही है तो वही इंडिया रेड मुकाबला और टूर्नमेंट लगभग गवा चुकी है फिल्हाल ये फाइनल मुकाबला डॉर रहता है या इंडिया ब्लू इसे जीत लेती है ये आज का खेल टै करेगा लेकिन इंडिया ब्लू के लिए दिरिप टॉफी 2016 का चैंपियन बनना टै है आगे की खबरों के लिए देख करेंगे खेल संगराम